नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आशिश ग्यादव और यह मारी गाड़ी टाटा नेक्सवन एक्सम वेरियंट 2021 यह 15 दिन हो गया में से लिवेड इसकी डिलिवरी तीस तारिक को था वो समारो और 26 नवंबर को जब हमने यह बुक की दिए उस टैम पे इसकी कीमत थी एक्शो रूम में 7,84,500 रुपे और आज की टैम पे 15,000 रुपे ने बढ़ा दिये तो हमें मिलती ही यह 7,99,500 रुपे की 8,00,000 ही महानलो ही यह हमने CSD के थूर निकल वाई थी तो हमें 7,77,000 कुछ की पढ़ गी थी बाकी यह एक ओवर वीडियो है जिसके अंदर हम देखेंगे कि इस गाड़ी में क्या-क्या है क्या-क्या नहीं है इसके उपर आले वेरियंट में क्या कुछ अलग दे देते हैं और इसके लोर है इसके उपर एक XMS आता है उपर निए इसके साथ का ही वेरियंट है वो उसे बस एक संरूफ दे देते हैं उपर यहां पर और एक ऑडियो के कंट्रोल देते हैं स्टेरिंग वील पर उसके लिए 50,000 रुपे ले देते हैं बाकी XE वेरियंट आपको 90,000 रुपे कम देके मि लिए बाकी इसके लुक की बात कर लेते हैं तो लुक इन्होंने पुरानी वाली नेक्सॉन से काफी जादा अग्रेसिव बना दिया है आगे से तो मतलब चेंज ही गर दी गाड़ी बिलकुल साइड से से में पीछे से भी आल्मोस सेम ही है लुक बट आगे से काफी जादा कर दिया अब इसकी एड्लैम्स के बात कर लेते हैं तो यह रई इसकी लाइट्स यह आगे डियार रहा है। यह रहा है इसके दोनों और यह प्रोजक्टर है इसके अंधर है उसका आप दिखा जेता हूं आपको दिन में एक लास्ट में राद की वीडियो डाल दूंगा मैं यह इतना खास पता तो चलनी रहा होगा वैसे अठीए यह बाकी यह नॉर्मल बल्ब है वाकी नीचे आएंगे तो यह इंडिकेटर्स हैं इसके अंदर XE और XM variant में नीचे मिलते हैं यह बाकी XZ और XZ Plus में यह आपको DRLs के अंदर ही मिल जाते हैं और यहां पर यह फोग लाइट के लिए जगा दे रखी है इसे फोग लाइट देते नहीं है बाहर से लगवा सकते हैं आप बाकी एक प्यानो ब्लैक फिनिश में गार्निश दे रखी है उपर आले वे इंड में XZ Plus में यहां पर यह सिल्वर कलर की से मिल जाते हैं बाकी XZ में भी यह ब्लैक ही मिलती है और XC में भी बाकी यह एक क्रोम गार्निश दे रखी है इसके अंदर काफी अच्छी लगती है और जितना कम थोड़ा बहुत क्रोम भी अच्छा लगता गाड़ी में ज्यादा भी बाकी यह प्यानो ब्लैक फिनिश दे रखा है यह डाटा का लोगो और यहां पर नीचे एक ट्राइएरो डिजाइन दे रखा है जो कि यह भी अच्छा लगता है और बाकी फ्रंट में ऐस सच कुछ नहीं है काफी जादा हेवी लगती है फ्रंट से और साइड में आएंगे पीछे आएंगे तो पीछे कुछ छोटे-छोटे चेंजिस किये हुए इनोंने जैसे कि नीचे देखेंगे आप तो यह रिफ्लेक्टर से अभी यह ट्राइंगल सी शेप दे रखेंगे इनको पहले यहां पर एक इधर की तरफ स्ट्रिप सी आती थी सीदी सी और यहां पर आपके बात कर लेते तो टेलाइट्स में यह बीडियार के साथ ही जलते हैं यह दोनों और बाहर से पूरी से में यह पुराने वाले की जैसे अंदर से इसमें काफी जाते चेंज कर देए इसका भी जलाके दिखा देता हूं है यह ऐसे जलती हैं बाकि इनका भी में रात का लास्ट में चिपका दूँगा इस वीडियो में और पीछे और तैसे टाड़ा का लोगो आपना यहां पर यह नेक्सवन की बैजिंग और यहां पर मोडल की कोई बैजिंग नहीं है ठीक है वो सब भी यहां पर यह उपर वाले में एक्जट प्लस में यहां पे वाइपर द बाकी इस साइड से तो करी लिया था इसके एक बार टायर की प्रोफाइल देखें यहां पर आपको वन नाइंटी फाइव 60 r 16 की मिलते है और इसके अंदर आपको वील कवर मिल जाता है एक प्लास्टिक का बाकि एट ड्रक बाकी ज्ताइड तो की बाखी बाहर से देखिए तो यह यह और यह एक्सी वेरेंट में नहीं आती है एक्सम और इससे उपर के सारे में आ जाती हैं यह बाहर से लगा रखें कंगी आरव बनाओंगा इन सब चीज़े बना रखें की वीडियो बाखी इधर देखिएंगे आफ तो यह और यह बाकि डोर हैंडल से यह भी आपको मैड ब्लैक फिनिश में मिलेंगे इनके अंदर कुछ फूर नहीं है मज़े वाली बात और यह पीछे आप जाएंगे एक बार तो यह बूट है बूट का यहां पर इन्होंने अंदर सुछ दिया हुआ और एक आप इसको फॉलो मी हेड्लैम्स वाले की को लॉंग प्रेस करके रखेंगे तो बूट खुल जाएगी बाकि उपर वाले वेरेंट में जिसमें की लेस्ट इंट्री है उसके अंदर स्टार्ट श्रॉप बटन वाला है उसमें यहां पर बटन दिया हुआ है उसको दबा बूट लैम्स देते हैं लाइट देते हैं पारसर ट्रेन उने दीनी है पता नहीं क्या इनके परिशानी है वह देते हैं बाकि आपको पीछे जगा जादर रिकॉयर्ड है तो आप कहीं जैसे शिफ्टिंग कर रहे हैं तो इसको यह बैंच फोल्डिंग सीट से इस इस वाली यह भी इसके भी अगर प्रोफाइल देखें तो यह भी वर नाइंटिवा सिक्स्टी और सिक्स्टीन का मिलता है सेम जैसे हमारे बाकी की सारे टायर्स है यह हमने इसको लगा दें नीचे ओ फस गया इसको नीचे से निकाल दिया अब इसको बूट को करते हैं बंद और यह बाहर से तो यही सब था इसके लुक्स में नॉर्मल स्टील टायर दिया है स्टील इंस वाला उसके अंदर कुछ विलकवर नीए यह भी कमजोर से हैं विलकवर एक दिन लग रहा था तूट जाएंगे बाकी इसके अंदर चलके देखते हैं अंदर से क्या है यह आप जैसे खोलेंगे तो गेट पर देखेंगे यहां पर चारो पार विंडो के इन्होंने सुछ रखें एक्सी वेरियंट में सिर्फ यह आग वाली दो पार विंडो देते पीछ आले वही घुमाने वाला है मेरे को पसंद दीता तो में तो रीजन मेरा यही था चोटा सा कि एक्सम ही लेना एक सीनी लेना बाकि इसके अंदर नीचे जाएंगे आप यहां पर थोड़ी से जगा दे रखी है वह पकड़ने के लिए भी कुछ कई लोग धर भी देता कुछ बाकि यहां पर एक जगा काफी है एक लिटर की बोटल आराम से आजाएगी दो लिटर की फजा भुजा करके दिखा दूँगा मैं और यह बैठ जाते हैं गाड़ी के अंदर यह मैं सीट थोड़ी से पीछे कर लूँ जगा पूरी दिख जाए यह है यह मैं बंद कर देता हूं सारी और यह इसके अंदर आप देखेंगे तो यह पूरी डिजिटल एम आइडी देते हैं इसका उन अनलॉक यह फॉलो मी हेड्लैम्स का जो की पार्किंग में रात के टाइम पर काम आ जाता है वैसे दिन के टाइम पर कुछ फायदा नहीं है इसको लॉंग प्रेस करके तो बूट खुल जाते है बाहर से ही बाकि इसको हम चाबी को लगाएं तो यहां से ऐसे लग जाएगी और यह गुमा दी तो इसकी यह पूरा इसको यह से बंद कर लूँ मैं ऐसा से दिखता है कुछ इसका इंस्ट्रेंट क्लस्टर पूरा अभी कि सिटी मोड पे यह बागी इसके अंदर अमें तीन मोडा मिल जाते हैं को सौन तो यहां से एक टीटी बस्ति यह जैसे टीए फिर यह स्पूर्स आ गया और फिर यह सिटी आ गया और यहां पर इसके वाइपर के गंड्रूज दे रखेंए वाइपर इसके अंदर Automatic Rain Sensing वाइपर नहीं मिलते हैं आपको जब इनको करोगे चलाओ जबी चलेंगे यह बारिश-वाइश इतने समझदार नहीं मतलब बेवगूफ से ही है इधर यह लाइट के गंडूर्स दे रखें इन्होंने और यह गेर है छे डाल रखें इसके अंद यहां पर एक कारचाजर लगा सकता है बाकी यहां पर एक यूएसबी दे रखी है और यहां पर ऑक्स के लिए जगा दे रखें आक्स डाला नहीं हुआ कंपनी ने यह इनकी यह जाएंगे तो यह और यह सिस्टम है इसका यह हार्मन कारण का मिलता है आपको फोर्ट स्पीक यह नॉर्मल काम करता है और यहां पर यह एक इवेंट्स दे रखें इसमें चारो ठीक ठाक सभी टाइम पर गरम कर देते हैं बाकी यहां पर यह इसके तुमारे मीडिया के सारे रखें ऊपर चलेंगे आप तो यह एक नॉर्मल मिरर है यह नाइट मोड वाला नहीं है इसको इधर इन्होंने संग्लास होल्डर दे रखा है यह माइक दिया हुआ है हाँ पर और यह लाइट दे रखिए यह लीड लाइट है इसका आप करें यह वाइट कला की जलते हैं यह काफी अच्छा लगता है नहीं तो और यह यहां पर देखेंगे आप तो इसके अंदर आपक सब्सक्राइब कर सकते हैं इसकी सीट है वह भी आपको सिर्फ बाहर से दिखा दूंगा एक बार आगे पीछे हो सकते है रिकलाइन तो सब में होता है यह उपर नीचे हाइट रिजिस्टेबल सीट भी नहीं है इसके अंदर इधर देखेंगे आप यह आपको उपर आले लिए कि और तो अंदर ऐसाच कुछ है नहीं और मैं एक बाहर पीचे वाली सीट पर बैठके देख लेते हैं कि बहले है क्या-क्या हुआ तो इसके अंदर सिर्फ आगे पीछे कर सकते हैं इस गेट को खोलेंगे आप तो इसके अंदर भी एक पार विंडो का स्विच्छ दे रखा है इन्होंने कंट्रोल का यहां पर देखिए एक लिटर की बटल में फजा के रखी हुई है चोटा मोटा स्पेस बचता है आगे आपको मिलते हैं जिस्टिबल और इसके अंदर यहां पर नॉर्मल आपको सीडवेट मिलती है यह यह भी अजिस्टिबल नहीं है इससे उपर वाले मोर्ड में यह भी आफका डिस्टिबल मिल जाएगी अब यह बंद कर लो यह गाड़ी को उपर देखेंगे यहां प में भी नहीं मिलेंगे आपको और बाकी पीछे काफी काफी ज़्यादा स्पेस है और मैं पाच आठ है मेरी हैट मेरे अरांड इतना अब देख सकते हैं यह चेंच के अरांड भी बन जाता है इतनी जगा बची हुई है आगे भी मैं आरां से बैठ जात दो पीछे में आरां पीछे क्या डाल रख खड़ेगे में क्या नहीं डाल रखा और तो अंदर है सच कुछ है नहीं यह हमारी होगी गाड़ी पूरी कवर अगर कुछ चोड़ दिया तो यह बता देना वाकी आगे जैसे हमने कैंटीन से CSD के थूरू निकल वाई है तो उसका भी प्रोसेस बाकी एक नमें लास्ट में क्लिप एड़ कर दूंगा उसकी लाइट की रात में उसका आउटपुट वो देख लीजेगा जाके बाकी भीया अगर पसंद वसंद आई हो तो तो सब्सक्राइब कर देना लाइक भी गरी देना मन करें तो चलो चलते हैं बाई झाला कर दो और तो सब्सक्राइब कर देना भाला सकता हैं लाइक बाईब उसक्राइब कर दो पसंद आप ग्रोसेसा का बाईब झाल झाल झाल